Hello everyone, I hope you all are doing really well. So आज है एलएलपी का मेरा थर्ड लेक्चर और आज की मेरी क्लास का टारगेट क्या रहने वाला है सबसे पहले वो डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले हम लोग रिवाइज करेंगे अपना प्रीवियस लेक्चर यानी कि रिवीजन ऑफ लेक्चर नंबर 2, एक क्विक रिवीजन देंगे, राइट। उसके बाद जो भी हमारा, जो भी टॉपिक्स हमारे रह गए हैं चैप्टर के अंदर, जो भी रिमेनिंग टॉपिक्स हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा हम लोग आज डिस्कस करेंगे रिविजन टेस्ट पेपर्स यानी कि आरटीपीज आपकी, जिसके अंदर नवंबर 2020 की आरटीपी इन्वॉल्व है। तो हम लोग ये सारी चीज़ें आज अपना कवर करने वाले हैं। फाइन, सो करें शुरुआत। देखिए, सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखाना चाहती हूँ हमारा जो एलएलपी की हमारी ये बुक है। हमारा ये चैप्टर स्टार्ट हुआ था लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप एक्ट 2008 और इस चैप्टर में अभी तक हम लोगों ने क्या पढ़ा कि this chapter is actually you know an advance version of a partnership. आप लोग जब भी अपनी पार्टनरशिप फॉर्म करते हैं उसमें आपके पार्टनर्स की लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है। तो एक ऐसी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन आप लोगों के लिए बनाई गई है जहां पर पार्टनर्स की लायबिलिटी क्या होगी, लिमिटेड होगी। टोटल सेक्शंस इसके अंदर 81 है और 4 शेड्यूल्स हैं। अच्छा, 4 शेड्यूल्स में सबसे पहला शेड्यूल है आप लोगों के पास, first schedule that discuss about the mutual rights and duties of the partners towards each other, towards LLP, right. अगर आप लोगों का कोई अपना अग्रीमेंट नहीं बना हुआ है तो, अगर अग्रीमेंट बना हुआ है तो आप लोगों को शेड्यूल 1 फॉलो करने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आप लोगों का अग्रीमेंट फॉर्म नहीं हो रखा है, इन that case इस एलएलपी का, इस एक्ट का शेड्यूल नंबर 1 आप सभी स्टूडेंट्स को फॉलो करना पड़ेगा। Now next चीज आती है हम लोगों के पास क्या, देखिए जरा, सेकंड शेड्यूल के अंदर हमारा हो रहा है conversion of a firm into LLP. Third schedule में हो रहा है conversion of a private company into LLP. Fourth schedule में बातें आ रही हैं जब आप एक अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी को कन्वर्ट करते हैं इनटू एलएलपी, समझ रहे हैं। So ministry of corporate affairs and the registrars of the companies are entrusted with the task of administrating the LLP act 2008। तो हम लोगों ने ये सारी चीजें अपनी कवर कर ली थी पिछली क्लास में। और क्या किया था हम लोगों ने प्रीवियस अपने लेक्चर में, हमने अपना ये पूरा जो अपना बॉडी कॉर्पोरेट का हमारा ये पूरा फीचर्स है एलएलपी के, ये फीचर्स हम लोगों ने रिवाइज करे थे क्योंकि ये फर्स्ट लेक्चर में आपके कवर किए गए थे। इनकॉर्पोरेशन हम लोगों ने सीखा था, हम लोगों ने सीखा था कि आपकी अगर कभी भी एलएलपी बनेगी प्रॉफिट पर्पस के लिए बनेगी, ठीक है, लॉफुल बिजनेस होना चाहिए उसका, तो बस उसको इनकॉर्पोरेशन रिलेटेड कुछ documents along with the statement by a CA, CS, advocates और अ सीएमएस वो फाइल करना पड़ेगा रजिस्ट्रार के पास। एक बार आपने वो सारी चीज़ें, वो सारे डॉक्यूमेंट्स रजिस्ट्रार के पास फाइल कर दिए, उसके बाद रजिस्ट्रार क्या करने वाला है, विद इन 14 डेज आपकी एलएलपी को रजिस्टर कर लेगा। अब जो है एक आपकी बॉडी कॉर्पोरेट फॉर्म हो चुकी है, एक आर्टिफिशियल पर्सन आप लोगों के सामने फॉर्म हो चुका है।
जो अपने नाम से कॉन्ट्रैक्ट बनाएगा और अपने नाम से सारी की सारी डीलिंग्स करेगा। एक बारी अगर आपकी फर्म का इनकॉर्पोरेशन हो जाता है, I mean to से एलएलपी का, अगर एक बारी बच्चे इसका इनकॉर्पोरेशन हो जाता है तो बस आप मानकर चलिए, क्या मानकर चलिए कि आपकी जो है ये आर्टिफिशियल बॉडी क्रिएट हो चुकी है। This LLP is separate from its partners. इसके अलावा मैंने आपको रजिस्टर्ड ऑफिस के बारे में बताया कि हर एलएलपी का अपना खुद का एक रजिस्टर्ड ऑफिस होना चाहिए जहां पर आपके सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स जो है वो सर्व किए जा सके। समटाइम्स आप डॉक्यूमेंट सेंड करते हैं एलएलपी के नाम से, कभी-कभी आप डॉक्यूमेंट सेंड करते हैं इंडिविजुअल पार्टनर्स के नाम से। सो हम लोगों के पास एक ऐसा ऑफिस होना चाहिए और उस ऑफिस की सारी डिटेल्स ना आपके रजिस्ट्रार के पास होनी चाहिए, तभी तो काम बन पाएगा, अदरवाइज काम नहीं बन पाएगा, है ना। तो ये हम लोगों के पास बन जाएगा क्या, रजिस्टर्ड ऑफिस का पॉइंट सेक्शन नंबर तेरह के अंदर। अब आते हैं नेक्स्ट कहानी हमारी, क्या क्या इफेक्ट रहेगा रजिस्ट्रेशन का। अगर एक बारी आपकी एलएलपी रजिस्टर हो जाती है तो it is like a formation of an artificial person which is separate from its partners, समझ रहे हैं, which is separate from its partners. ये अपने नाम से सारे काम करती है जो कि हाँ ऑब्वियसली लॉफुली होने चाहिए, ठीक है। इसके अलावा इसकी कॉमन सील हो सकती है अगर ये चाहे तो, अब वो मैंडेटरी नहीं रही। अपने नाम से प्रॉपर्टी ओ कर सकती है, होल्ड कर सकती है, बेच सकती है, खरीद सकती है, कुछ भी कर सकती है, whatever it wants to do, right. ये चीज हम लोगों ने रिवाइज करी थी। अपने नाम से केसेस फाइल किए जा सकते हैं और इसके अगेंस्ट भी आप लोग डायरेक्ट केस फाइल कर सकते हैं because it is an artificial person in the eyes of the law. वो सारे फीचर्स जो मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में करवाए थे वो सारे फीचर्स अब आप लोगों के अट्रैक्ट हो जाते हैं इस बॉडी कॉर्पोरेट में एक बारी जब ये आपकी इस्टेब्लिश हो जाती है तो। अब नाम के रिगार्डिंग आपको कुछ बातें और ध्यान में रखनी पड़ेंगी कि जब भी आप लोग अपनी एलएलपी का नाम रखेंगे, राइट, तो एलएलपी के नाम के पीछे आपको लिखने पड़ेंगे ये वर्ड्स लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप या फिर शॉर्ट में लिखना पड़ेगा एलएलपी। नाम जो है वो चूज करते समय प्लीज मेक श्योर कि वो किसी दूसरी कंपनी, एलएलपी, फर्म या ट्रेडमार्क से आइडेंटिकल नहीं होना चाहिए, ठीक है, या फिर वो अनडिजायरेबल नहीं होना चाहिए in the opinion of the central government. Obviously you guys are suppose to reserve your name, ठीक है, रिजर्वेशन होगा और वो रिजर्वेशन होता है फॉर the three months. अगर आरओसी आपको, अगर रजिस्ट्रार आपको नेम ये अलॉट कर देती है तो वो नेम आपको मिलता है कितने टाइम पीरियड के लिए, थ्री मंथ्स के लिए मिलता है। अब उसके बाद क्या होगा, चेंज ऑफ नेम होगा। अगर आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, वॉलेंट्री भी कर सकते हैं। एंड समटाइम्स ऐसा होता है कि आपको कंपलसरली नेम चेंज करना पड़ता है, you know, on the orders of the central government. Central government ने ऑर्डर्स दिए हैं कि भाई नेम चेंज करिए क्योंकि आपकी जो एलएलपी है उसका नाम किसी दूसरी एलएलपी से या फर्म से या कंपनी से या बॉडी कॉर्पोरेट से मिलता जुलता है। अब आप कहोगे मैम अगर मिलता जुलता था तो रजिस्ट्रार ने ये नाम हम लोगों को दिया ही क्यों? भाई गलती तो रजिस्ट्रार से भी हो सकती है। तो मानो अगर ऐसी गलती हो जाती है एंड then आप, अ, सेंट्रल गवर्नमेंट की नजरों में आ जाते हो ना, तो सेंट्रल गवर्नमेंट आपको ऑर्डर्स देगी कि kindly change your name, please change your name, it is really betterment, uh, uh, it's actually better for the society, it is better for, uh, that particular company जिससे आपका नाम मिलता जुलता है, कंपनी है, फर्म है, वो भी एक एलएलपी है या बॉडी कॉर्पोरेट है, जो भी बात आएगी, ठीक है। अच्छा, अब इसके अलावा क्या होगा, नेक्स्ट आती है पेनल्टी प्रोविजंस आपको दिए गए, ये सारे स्टेप्स मैंने आप लोगों को समझा दिए थे, ठीक है। एक बारी अगर आपकी एलएलपी इनकॉर्पोरेट हो जाती है, उसके बाद आपकी एलएलपी को ना एक अपना अग्रीमेंट बनाना होता है। आपको छूट दी गई है, आप अपना अग्रीमेंट बनाइए। अगर आपने अपना अग्रीमेंट नहीं बना रखा है, इन that case आप क्या करेंगे, एलएलपी एक्ट का शेड्यूल 1 है उसको आप लोग फॉलो करेंगे, ठीक है। अब आती है नेक्स्ट कहानी, पार्टनर्स एंड देयर रिलेशंस। अब मैं पेज वाइज ही चल रही हूँ पूरा, ठीक है। जो भी हमारा लेफ्ट ओवर पार्ट है वो मैं आप लोगों को एक बार ही पढ़ा देती हूँ, समझा देती हूँ। अब बहुत ही इजी पार्ट रह गया है, अब कुछ भी ज्यादा डिफिकल्ट आप लोगों का नहीं रह गया है, ठीक है। तो मैं आज क्या करवाऊंगी, पार्टनर्स एंड देयर रिलेशनशिप्स के बारे में, ठीक है। इसके अलावा, अ, चेंजेस के बारे में, अगर ये जो आपकी लाइबिलिटीज हैं पार्टनर्स की टूवर्ड्स ईच अदर या एलएलपी, क्या आप इसको एक्सटेंड कर सकते हैं, क्या आप इसको, इसके ऊपर कोई लिमिट लगा सकते हैं, ये पॉइंट हम अपने कवर करेंगे, ठीक है। इसके अलावा हम कुछ फाइनेंशियल डिस्क्लोजर्स के बारे में पढ़ेंगे जो कि कंपलसरी होते हैं हमारी एलएलपी के लिए, कि एलएलपी इन डिस्क्लोजर्स को बनाती भी है, बनाती भी है और इसके अलावा फाइल भी करती है रजिस्ट्रार के पास। कन्वर्जन के बारे में पढ़ेंगे कि किस तरीके से एक firm, private company, unlisted public company LLP में कन्वर्ट करी जा सकती है, कन्वर्जन इनटू एलएलपी। नेक्स्ट आता है फॉरेन एलएलपी क्या होगी, वो मैं आपको वैसे भी बता चुकी हूँ, फिर कर लेंगे, बस वाइंडिंग अप हो गया। अच्छा, इसके अलावा ये जो आप लोगों के मिसलेनियस प्रोविजन है गाइस, ये करने की जरूरत नहीं है, ठीक है, ये करने की जरूरत नहीं है बिल्कुल भी। ओके, सो डिफरेंसेस की बात आती है, डिफरेंसेस हम लोगों का हो चुका है प्रीवियस लेक्चर में। तो आइए जरा जो भी हमारा अब लेफ्ट ओवर पार्ट है जो कि ज्यादा नहीं है, जो कि अब ज्यादा नहीं है, उसको कंप्लीट करते हैं। लेफ्ट ओवर पार्ट में सबसे पहले आता है मेरे पास <coughs> सबसे पहले आता है मेरे पास क्या, partners and their relation. Just give me a second.
Now look at this. अब पार्टनर्स एंड ये सारा जो कंसेप्ट आप लोगों का दिया गया है इसको मैंने फ्लो चार्ट में आप लोगों के लिए बना दिया है, ठीक है, ताकि आप लोगों को समझने में आसानी हो। Otherwise this topic is really very easy. Okay, देखो मैंने आप लोगों को अभी तक बताया कि आपकी एलएलपी जो है इसका इनकॉर्पोरेशन होता है। एलएलपी का क्या होता है? इनकॉर्पोरेशन होता है। और इनकॉर्पोरेशन के बाद मैंने आपको ये भी सिखाया कि ऐसे कौन-कौन से सर्कमस्टांसेस हैं जब आपकी एलएलपी जो है ना फाइनली वो वाउंड अप होती है। हमने वो डिस्कस किया था प्रीवियस लेक्चर में। अब इस दोनों के बीच में आपकी एलएलपी की मैनेजमेंट भी तो होती है। आपकी एलएलपी रन कर रही है, चल रही है, तो रन करते समय, चलते समय, मैनेज करते समय हमें कौन-कौन सी चीजें जो आपके सिलेबस में कवर्ड हो रही है जो आपको करनी है, ठीक है। सेक्शन नंबर 22, 23, 24 और 25। सबसे पहला आपका सेक्शन आता है यहाँ पर क्या, eligibility to be a partner. अब आप कहोगे कि मैम ये तो आपने हमें पहले भी कराया था, आपने बताया था कि एलिजिबल वो होगा जो कि आप लोगों का डिस्क्वालीफाइड नहीं होगा, है ना, हम लोगों को दिया गया था यहाँ पर। देखिए मैं दिखा दूं आपको, ये पॉइंट हम लोगों ने कहाँ कवर किया था अपना, जब मैंने आपको बताया था टू बी अ पार्टनर, आप इंडिविजुअल या बॉडी कॉर्पोरेट कुछ भी हो सकते हैं, बट प्रोवाइडेड आप डिस्क्वालीफाइड नहीं होने चाहिए। और अब आप डिस्क्वालीफाइड कब माने जाएंगे? आप डिस्क्वालीफाइड तब माने जाएंगे जब आप अनसाउंड माइंड के हैं बाय अ कोर्ट, जब हैं आप अनडिस्चार्ज इंसॉल्वेंट और you have applied to be adjudicated as an insolvent and your application is pending. ठीक है, तो अभी मैम फिर इसमें कौन सी नई चीज बताने जा रहे हो, अब कौन से एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बातें हो रही हैं? देखो अगर मैं सेक्शन नंबर 22 को तसल्ली से बताऊं तो एग्जैक्टली ये आपका क्या है, it is actually a mode of becoming partner in an LLP. आप इंडिविजुअल हो, आप बॉडी कॉर्पोरेट हो, आप इंसॉल्वेंट नहीं हो, ठीक है, आप अनसाउंड माइंड के बिल्कुल भी नहीं हो और ना ही आपका इंसॉल्वेंसी का कोई केस चल रहा है, तो कहीं ना कहीं आप एलिजिबल हो to become a partner in any LLP, in any LLP, right. लेकिन पार्टनर वो बनने के लिए भी क्या तरीका अपनाया जाएगा, तो मेरे लॉ मेकर्स कहते हैं, हमारा एलएलपी एक्ट कहता है there are two ways, there are two ways, there are two modes of becoming a partner in an LLP. अगर आपकी नई नवेली एकदम पार्टनरशिप चल रही होती है, बिल्कुल नई पार्टनरशिप चल रही है, तो उस केस में तो आप जो भी इनकॉर्पोरेशन के डॉक्यूमेंट्स है ना उनको परचेज कर लो, मतलब अपनी तरफ से पैसा कंट्रीब्यूट करो, यानी कि कोई भी पर्सन, चाहे से वो आपका इंडिविजुअल है या आर्टिफिशियल है, भाई प्रोवाइडेड वो इंसॉल्वेंट नहीं होना चाहिए, अनसाउंड माइंड का नहीं होना चाहिए, है ना। तो कोई भी ये पर्सन जो है वो अपनी तरफ से क्या करेगा, इन इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट्स को जो कि बनाए गए हैं इनकॉर्पोरेशन से पहले, एलएलपी के जन्म से पहले, एलएलपी के इनकॉर्पोरेशन से पहले, जस्ट वन सेकेंड, अब देखिए यहाँ पर आपके पर्सन जो है जो भी चाहता है कि होने वाली एलएलपी में, यहाँ पर क्या हो रहा है, पॉइंट नंबर ए के अंदर ना आपकी एलएलपी अभी तक बनी नहीं है, आप बनाने जा रहे हो और अब आप उसके अंदर पार्टनर भी बनोगे, अब आप उसके अंदर क्या करोगे, पार्टनर भी बनोगे। तो ऐसे केस में क्या होगा बताओ जरा, जो भी आप लोगों का ये पर्सन है ना, जो भी ये पर्सन है ये अपनी तरफ से पैसा लगाएगा ना ऑब्वियसली, यानी कि ये क्या करेगा, कंट्रीब्यूशन देगा, कैपिटल लगाएगा, मनी इन्वेस्ट करेगा। तो जो भी ये कंट्रीब्यूशन देगा, जो भी ये पैसा लगाएगा, जो भी ये कैपिटल इन्वेस्ट करेगा, उसके बदले में ये मान लेंगे कि इसने इनकॉर्पोरेशन जो के डॉक्यूमेंट्स थे उनको सब्सक्राइब कर लिया। सब्सक्राइब करते के साथ ही अब ये सारे डॉक्यूमेंट्स जब आपके आपके रजिस्ट्रार को फाइल कर दिए जाएँगे और रजिस्ट्रार जब फाइलिंग के 14 डेज के अंदर आपको सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन दे देगा, तो ये मान लेंगे कि भाई अब ये जो पर्सन था ये क्या बन चुका है, पार्टनर ऑफ दी एलएलपी, वो एलएलपी जो अब आपकी नई नई फॉर्म हुई है। अब मानो अगर आपकी एलएलपी फॉर्म हो गई, फॉर्म हो जाने के बाद आप नया पार्टनर लेकर आना चाहते हो, लाइक आप एक नया एडमिशन ही करवाने जा रहे हो, तो वो कैसे होगा? ऐसे केस में जब आपकी एलएलपी एग्जिस्टेंस में है, LLP is already in existence, तो उस केस में क्या होगा, as per the LLP agreement आपके रिमेनिंग जो भी आपके जो एग्जिस्टिंग पार्टनर्स हैं उन्होंने जैसे डिसाइड किया है वो उस तरीके से नए पार्टनर का एडमिशन करवा सकते हैं। जैसे कि मैं, अनुराग, ठीक है, और मान लो साम्याक, हम तीनों की एलएलपी चल रही है और इस एलएलपी के अंदर हुआ क्या, कोई मिस्टर राघव है, कोई मिस्टर राघव है जो कि हमारी इस एलएलपी को ज्वाइन करना चाहते हैं, मतलब LLP is already in existence, LLP is already in existence. अब हो क्या रहा है मुझे बताओ जरा, यहाँ पर ये नए एक शख्स हैं जो कि हमारी एलएलपी में आना चाहते हैं, तो भाई इनको भी ना इंडिविजुअल या बॉडी कॉर्पोरेट कोई भी हो सकते हैं, प्रोवाइडेड ये साउंड माइंड के हैं और इंसॉल्वेंट बिल्कुल भी नहीं है, ना ही कोई इंसॉल्वेंसी का इनका केस चल रहा है। अगर ये सारी चीजें प्रूव हो जाती हैं आपकी, ठीक है, तो जैसे भी हम एग्जिस्टिंग पार्टनर्स ने डिसाइड किया है, एग्जिस्टिंग पार्टनर्स ने, उसके बेसिस पर हम जो ये राघव यानी कि न्यू पार्टनर है इसको हम लोग क्या कर लेंगे, एडमिट कर लेंगे। लेकिन याद रखिएगा जब आप इसको एडमिट करोगे तो इसकी रिटर्न में कंसेंट लोगे कि हाँ मैं पार्टनर बनना चाहता हूं, और ये कंसेंट आप किसके पास फाइल करोगे, रजिस्ट्रार के पास। इसके बारे में हम लोग अभी आगे भी पढ़ेंगे, तब भी मैं बताऊँगी कि क्या होगा, ठीक है। सो बेसिकली मैंने अभी आप लोगों के साथ जो क्लास स्टार्ट करी है, आज की क्लास का जो मेन टारगेट था रिवीजन ऑफ लेक्चर 2, वो मैं साइड बाय साइड करवा रही हूँ, क्योंकि अब मैं पेज वाइज चल के जो भी आपका एक्स्ट्रा वो भी निपटा रही हूँ और जो आता जाएगा जो हम कर चुके हैं उसको रिवाइज करते जाएँगे। रिमेनिंग चैप्टर्स भी कर रहे हैं, ठीक है। अभी देखो हमने क्या किया, सबसे पहला सेक्शन उठाया बाई सेक्शन, जो हमें ये बताता है कि आप एक एलएलपी में पार्टनर बन कैसे सकते हो। तो अगर आपकी बिल्कुल नई एकदम अभी मान लो पार्टनरशिप अभी बनी नहीं है, अभी एलएलपी बनी ही नहीं है, बनी नहीं है एलएलपी, आप उसका इनकॉर्पोरेशन करवाने जा रहे हैं और आपने सोच लिया that you want to be a partner of this particular LLP, तो ऐसे केस में क्या होगा बोलो जरा। ऐसे केसेस में गाइस हमारे लॉ मेकर्स कहते हैं कि ये जो पर्सन है अपनी तरफ से कंट्रीब्यूशन देगा और इनकॉर्पोरेशन रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंट है ये मान लेंगे कि इन्होंने इन इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट को सब्सक्राइब कर लिया, खरीद लिया। अब जैसे ही मेरी ये जो, अ, you know, uh, proposed LLP है, फाइनली जब इसको सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन मिल जाएगा, फाइनली जब इसको सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन मिल जाएगा, तो उस केस में क्या होगा, आपका यही पर्सन अब ऑटोमेटिकली क्या कहलाएगा, पार्टनर ऑफ एन LLP. लेकिन अगर मेरी एलएलपी बन चुकी है, ठीक है, अब कोई नया पार्टनर उसमें एंटर करना चाहता है, तो लॉ कहता है जैसे आपके एग्जिस्टिंग पार्टनर्स चाहते हैं ना, जैसे भी एग्जिस्टिंग पार्टनर्स चाहते हैं उनके अग्रीमेंट के द्वारा चलो, उनके हिसाब से चलो। मगर ध्यान रखिएगा जिस भी नए पार्टनर को आप एडमिट करने जा रहे हैं प्लीज उसकी कंसेंट जरूर ले लीजिएगा। Getting my point everyone? अब नेक्स्ट आता है, देखिए ये वाला पॉइंट हमारा ओवर हो गया, रिलेशनशिप ऑफ पार्टनर्स। अब हम रिलेशनशिप ऑफ पार्टनर्स जो है वो करने जा रहे हैं, जो कि और भी सिंपल है। लॉ मेकर्स कहते हैं आप लोगों का आपस में क्या रिश्ता होगा, कैसा होगा, खुद ही डिसाइड कर लो ना बाय फॉर्मिंग एन अग्रीमेंट। हाँ, लेकिन अगर आप लोगों ने कुछ भी डिसाइड नहीं किया then everything will be governed as per schedule 1। Everything will be governed, everything will be controlled as per schedule 1। अब देखिए, अब देखिए नेक्स्ट कहानी क्या आती है। नेक्स्ट कहानी ये आती है, मैंने क्या बोला, रिलेशनशिप ऑफ पार्टनर्स, पार्टनर्स का आपस में एक दूसरे के साथ, एलएलपी के साथ कैसा रिश्ता होगा वो आप लोग खुद डिसाइड करो, nobody is going to interfere, आप लोग खुद डिसाइड करिए, ठीक है, as per the LLP agreement formed between the partners. If nothing has been decided तो फिर आप लोगों को एक्ट का शेड्यूल 1 जो है वो फॉलो करना पड़ेगा। अब सुनना बात को बहुत ध्यान से, आपके जो भी राइट्स होंगे, ठीक है, आपके पार्टनर्स के जो भी राइट्स होंगे, एक दूसरे के जो भी ड्यूटीज होंगी towards each other, it is to be governed by the LLP agreement. मगर याद रखिएगा, ये एलएलपी अग्रीमेंट ना आप लोगों को रजिस्ट्रार के पास फाइल करना है। अब मानो अगर अभी आपकी एलएलपी बनी नहीं है और आपने अग्रीमेंट पहले बना लिया था, तब क्या करेंगे? एलएलपी मानो आप लोगों की बनी है फोर्टीन्थ ऑफ अक्टूबर को, एलएलपी आप लोगों की कब बनी है बताइए जरा? एलएलपी मेरी फॉर्म हुई है फोर्टीन्थ ऑफ अक्टूबर 2020 को, लेकिन आपके पार्टनर्स ने मिलकर क्या किया, अग्रीमेंट बच्चे बना लिया नाइन्थ ऑफ अक्टूबर को। तो क्या करेंगे अब मुझे बताओ, अभी तक तो एलएलपी बनी नहीं थी जब नाइन्थ अक्टूबर को ये अग्रीमेंट बना, एलएलपी तो बाद में बनी, तो मैं उसको एलएलपी अग्रीमेंट थोड़ी ना बुलाऊँगी। बुला सकती हूँ अगर सारे पार्टनर्स कंसेंट दे दें, यानी कि जो भी आपका प्री इनकॉर्पोरेशन, इनकॉर्पोरेशन से पहला जो बना हुआ आपका अग्रीमेंट है ना, वो भी बाइंडिंग किया जा सकता है, वो भी आपका इनकॉर्पोरेशन के बाद सभी पार्टनर्स के ऊपर जो है बाइंडिंग हो सकता है अगर लेटर ऑन सारे पार्टनर्स उसको एक्सेप्ट कर ले, उसको रेटिफाइड कर दें, ठीक है। तो अगर वो उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं तो अब ये मान लिया जाएगा कि ये आपका बन चुका है एक फुल फ्लेज एलएलपी अग्रीमेंट। तो अग्रीमेंट में जो राइट्स हैं, जो ड्यूटीज हैं, उनको फॉलो करो। And yes, do remember that ये अग्रीमेंट आप लोगों को फाइल करना पड़ेगा किसके पास, रजिस्ट्रार के पास। बिना फाइल करे तो काम नहीं चलने वाला, ठीक है, बिना फाइल करे तो काम नहीं चलने वाला। अब आती है नेक्स्ट कहानी कि मैम राइट्स एंड ड्यूटीज तो समझ में आ गई, ठीक है, कि क्या रिलेशनशिप रहने वाला है। अब अगर मानो आप अपनी एलएलपी को छोड़कर जाना चाहते हो तो क्या आप जा सकते हो? रिजाइन नहीं कर सकते? डेफिनेटली कर सकते हो, लेकिन रिजाइन करने के कम से कम तीस दिन पहले आप लोगों को नोटिस देना पड़ेगा। तो क्या देखो, जब आप रिजाइन कर देते हो पार्टनरशिप मतलब एलएलपी में से जब भी आप लोग रिजाइन कर देते हैं तो उसका मतलब क्या है कि अब आपका रिश्ता खत्म हो गया एलएलपी से, आपका रिलेशनशिप जो है वो सीज हो गया है फ्रॉम the LLP. तो लॉ मेकर्स कहते हैं अंडर सेक्शन 24 सिर्फ रेजिग्नेशन ही एक कारण नहीं होता आपका एलएलपी से रिश्ते खत्म होने का, और भी कई सारे कारण हो सकते हैं। मानो आपकी डेथ हो गई या फिर एलएलपी ही डिसॉल्व हो रही है, तो अगर एलएलपी डिसॉल्व हो रही है यानी कि सारे पार्टनर्स का रिलेशनशिप जो एलएलपी के साथ था, it is going to be, it is, it is coming to an end, है ना, it is coming to an end, cessation हो गया। अच्छा, या फिर आपका कोई भी पार्टनर जो भी था वो अनसाउंड माइंड का हो गया। अब यार अगर आप अनसाउंड माइंड के हो गए हो तो, तो आप एलिजिबल रहे नहीं ना उस एलएलपी को संभालने के लिए, नहीं रहे ना एलिजिबल। तो अब आप अगर थे भी तो वो बना बनाया कॉन्ट्रैक्ट आपका वॉइड हो जाएगा, you will cease to be the partner in an LLP. या फिर आप लोग इंसॉल्वेंट हो गए, या फिर आपका अभी केस चल रहा है इंसॉल्वेंसी का, तो ये चार आप लोगों के केसेस हैं जिसकी वजह से आपकी जो भी रिलेशनशिप एलएलपी में है, अभी पार्टनरशिप का चल रहा है ना, वो सीज हो जाएगा। It will now comes to an end. कौन सा पह-, सबसे पहला तरीका क्या है, आपने वॉलेंट्री आप चाहते हो अलग हो जाना। वॉलेंट्री, वॉलेंट्री का मतलब आप अपनी मर्जी से रिजाइन कर रहे हो। बस ध्यान रखिएगा, रिजाइन करने के कम से कम तीस दिन पहले, प्रायर नोटिस लिखा है, कम से कम तीस दिन पहले आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, एलएलपी को इन्फॉर्म करना पड़ेगा that I am no more, no more associated with this particular business. ठीक है, I am no more associated with this particular business. अब देखिए, सेसेशन ऑफ पार्टनरशिप इंटरेस्ट हो गया by resignation, by giving thirty days prior notice. और एक तरीका और है आपका क्या, बाय डेथ। नेक्स्ट तरीका है आपका डिसोल्यूशन ऑफ द एलएलपी। ठीक है, एक तरीका है अनसाउंड माइंड के अगर आप डिक्लेयर कर दिए गए हैं, you have been declared as an unsound mind by the court, अगर आप इंसॉल्वेंट हैं और टू बी you know, या फिर आपका केस अभी पेंडिंग है इंसॉल्वेंसी का, तो ऐसे केसेस में ना, ऐसे केसेस में अगर आप किसी एलएलपी में पार्टनर थे भी तो अब आपकी वो पार्टनरशिप क्या हो जाएगी, सीज हो जाएगी। मगर अब एक बात और याद रखिएगा, आप अगर सीज कर जाते हैं टू बी अ पार्टनर, तो इसके बारे में प्लीज आरओसी को इन्फॉर्म कर देना कि कौन सा पार्टनर गया, किसने रिजाइन किया, किसकी डेथ हुई, किसके साथ कोई और रीजन हो गया। So notice of cessation must be given to the registrar. Next आता है former partner is liable for the previous debts. जो भी आप लोगों का, देखो ऑब्वियसली अगर आपकी अब एलएलपी से रिश्ता अगर आपका टूट गया है, है ना, तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि आपकी जो पुरानी लाइबिलिटीज थी वो भी अब नहीं रहेंगी। प्रीवियस डेब्ट्स के लिए तो आप लाइबल रहेंगे। ऑब्वियसली आपका ये पार्टनर जब जाएगा तो जाते समय अपने हिस्से का कंट्रीब्यूशन लेकर जाएगा, अपने हिस्से का प्रॉफिट जो है वो वापस लेकर जाएगा। या फिर मानो अगर आपके पार्टनर की डेथ हो गई है एलएलपी के अंदर, अगर आपके पार्टनर की डेथ हो गई है तो उसके लीगल रिप्रेजेंटेटिव जो है वो अपने उस डिजीज्ड फैमिली मेंबर का कंट्रीब्यूशन या प्रॉफिट तो लेकर जाएगा ही जाएगा फॉर श्योर, मगर बच्चे उसमें से माइनस कर दिए जाएँगे आप लोगों के कौन से प्रीवियस डेब्ट्स, जो भी आप लोगों के प्रीवियस डेब्ट्स हैं वो आप लोगों के क्या कर दिए जाएँगे, माइनस कर दिए जाएँगे। गेटिंग my point everyone? अब देखिए नेक्स्ट आती है कि मैम अगर हमारे कोई चेंजेस हुए, लाइक like, आपने किसी भी तरीके का चेंज हुआ आपकी पार्टनरशिप के अंदर, ठीक है, पार्टनर्स में मान लो कोई पार्टनर जा रहा है या फिर कोई नया पार्टनर आ रहा है, तो हमें क्या करना पड़ेगा? सिंपल सी बात है, किसी भी तरीके का अगर तो देखो अभी कोई जा नहीं रहा, कोई आ नहीं रहा, आपके ये एग्जिस्टिंग पार्टनर्स जो है ना, एग्जिस्टिंग पार्टनर्स, उनके ही इंफॉर्मेशन में कोई ना कोई चेंज आ रहा है। एग्जिस्टिंग पार्टनर ने अपना नाम चेंज कर लिया, या फिर वो अपना एड्रेस चेंज कर रहा है, या फिर कोई और डिटेल उसकी चेंज हुई है, तो उसके रिगार्डिंग उसको एलएलपी को इन्फॉर्म करना पड़ेगा। कितने दिनों के अंदर अंदर? पंद्रह दिनों के अंदर अंदर। यानी कि पार्टनर इन्फॉर्म करेगा एलएलपी को, और उसके बाद एलएलपी जो है ना वो आप लोगों का इन्फॉर्म करेगी किसको? रजिस्ट्रार को, विद इन थर्टी डेज। अब यहाँ पे लिख दिया देखो यही बात, LLP to inform the registrar that a partner ceases to be a partner, या फिर या तो आपका कोई पार्टनर रहा ही नहीं, ठीक है, या फिर आपकी पार्टनरशिप के अंदर किसी और तरीके का चेंज आया है, एग्जिस्टिंग पार्टनर का नाम चेंज हो गया, एड्रेस चेंज हो गया, कोई नया पार्टनर आ रहा है। अब आप इन्फॉर्म तो करोगे ना रजिस्ट्रार को। एक बात याद रखना, जब भी नया पार्टनर आपका एंटर होगा उस टाइम पर आपने जरूर उससे उसकी रिटर्न में कंसेंट ली होगी। Try to attach that consent with the notice and give that notice to the registrar. मतलब किसी भी तरीके का बदलाव आया आपका तो एग्जिस्टिंग पार्टनर अपनी एलएलपी को इन्फॉर्म करेंगे, है ना। अगर देखो जैसे मानो मैं इसको बात को और अच्छे से लिख देती हूँ, से मान लीजिए I am the partner, right. अगर मान लो मेरा एड्रेस चेंज हुआ, चेंज इन एड्रेस, मेरा एड्रेस चेंज हुआ, तो मुझे एलएलपी को इन्फॉर्म करना पड़ेगा कितने दिनों के अंदर अंदर? Within fifteen days. LLP आगे चलकर किसको इन्फॉर्म करेगी? रजिस्ट्रार को, विद इन थर्टी डेज, ठीक है। अच्छा मानो अगर मैंने रिजाइन कर दिया तो मुझे एलएलपी को थर्टी डेज का नोटिस देना पड़ेगा, थर्टी डेज प्रायर नोटिस। मगर एलएलपी भी तो आगे रजिस्ट्रार को इन्फॉर्म करेगी ना कि कुछ बदलाव आया है। क्या बदलाव आया है? हमारा एग्जिस्टिंग पार्टनर छोड़ के गया है, सो विद इन थर्टी डेज, ये तो सिमिलर हो गया। मगर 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 अगर कोई नया पार्टनर आपका एडमिट हुआ है, है ना, न्यू पार्टनर आप लोगों का अगर एलएलपी में आया है तो भी एलएलपी को रजिस्ट्रार को इन्फॉर्म करना पड़ेगा। कब? Within thirty days. Within thirty days आपको क्या देना पड़ेगा? नोटिस देना पड़ेगा। मगर नोटिस के साथ अब क्या जाएगी? कंसेंट, रिटर्न कंसेंट, जो कि आपको न्यू पार्टनर से मिली होगी। किसके लिए? किसको देने के लिए? एलएलपी को। न्यू पार्टनर लिख कर देगा कि मैं एलएलपी का पार्टनर बनने के लिए तैयार हूं। क्योंकि देखो किसी एलएलपी का पार्टनर बनने का मतलब तो यही हो गया ना डेफिनेटली कि आप लोग जो है क्या होगा आपके ऊपर बच्चे किसी ना किसी तरीके की ऑब्लिगेशन, लाइबिलिटीज, ड्यूटीज डेफिनेटली आएँगी। So we need your consent to take that responsibility, and that consent is required to be attached with the notice and it should be filed with the, uh, uh, registrars. It should be filed with the registrars. So ये मेरा पूरा कंसेप्ट था किसके रिगार्डिंग, देखो तो अब मैं आपको एलएलपी के, अ, नोट्स में ही ले जा रही हूँ सीधा, और हम यहीं से अब अपना कवर्ड करेंगे। कुछ बहुत सिंपल सिंपल चीजें हमारी रह गई थी, बाकी जो भी इम्पोर्टेंट हमारा काम था वो हम ऑलमोस्ट अपना कवर्ड कर चुके हैं। ये देखिए, eligibility to become a partner, relationship of partners, ये सब कुछ मैंने आप लोगों को करवा दिया है, ठीक है। ये सारे पॉइंट्स हम लोगों के कवर्ड हो चुके हैं कि अगर आपका कोई भी पार्टनर सीज कर जाता है to be a partner in an LLP, in an particular LLP, तो उसके हिस्से का कैपिटल कंट्रीब्यूशन, उसके हिस्से का प्रॉफिट जो है वो उसको दे दिया जाएगा। अगर उसकी डेथ हो गई है तो उसके लीगल रिप्रेजेंटेटिव को मिल जाएगा। That's it, बस। अच्छा, अगर किसी भी तरीके का बदलाव आता है पार्टनर्स की डिटेल में, पार्टनर्स की डिटेल में अगर किसी भी तरीके का बदलाव आता है, है ना, एग्जिस्टिंग पार्टनर्स की डिटेल में, like name, address and something like that, तो विद इन 15 डेज आपको वो सच चेंज जो है you guys are suppose to inform to the LLP। फिर एलएलपी आगे क्या करेगी, रजिस्ट्रार को नोटिस फाइल करेगी विद इन 30 डेज, विद इन 30 डेज अब फ्रॉम सच चेंज। ये पेनल्टी प्रोविजंस आप लोग देख लीजिएगा। ये एडमिशन के रिगार्डिंग बात हुई है कि अगर कभी भी आप लोगों का नया पार्टनर आएगा तो definitely you guys are suppose to attach his written consent. अब, अब आती है नेक्स्ट कहानी कि मैम एक्सटेंट, देखो ये पॉइंट आता है मेरे पास, extent and limitation of liability of LLP and the partner. ये बहुत ही छोटा सा कंसेप्ट है जिसके अंदर बस इतनी बात बोली गई है, each and every partner is liable towards the LLP, not towards the other partners. ठीक है, आपके जितने भी पार्टनर्स होंगे वो दूसरे पार्टनर्स के लिए लाइबल होंगे, दूसरे पार्टनर्स के लिए, अ, दूसरे आपकी एलएलपी के लिए लाइबल होंगे, दूसरे पार्टनर्स के कर्मों के लिए लाइबल नहीं होंगे। हाँ, लेकिन एक बात याद रखिएगा, an LLP is not bound by anything which is done by a partner in dealing with the firm if the partner in fact has no authority. भाई पार्टनर को अथॉरिटी नहीं है, जैसे हम लोगों ने ये बिल्कुल पार्टनरशिप वाला ही है, पार्टनरशिप का कंसेप्ट है बच्चे, ये हम लोगों का बिल्कुल पार्टनरशिप का कंसेप्ट है कि एक पार्टनर है आपका एलएलपी का जिसके पास अथॉरिटी नहीं है, ठीक है, मानो इसके पास अथॉरिटी नहीं है कि ये गुड्स की सेल या परचेज नहीं कर सकता, नहीं कर सकता, फिर भी अगर इसने थर्ड पार्टी से गुड्स परचेज करे तो लॉ कहता है उसके लिए ना आपकी एलएलपी जो है वो रिस्पॉन्सिबल नहीं होगी। लेकिन एलएलपी रिस्पॉन्सिबल हो सकती है अगर थर्ड पार्टी बेचारी ये बात जानती ही नहीं थी कि तुमने तो इस पार्टनर की अथॉरिटी क्या रख, रख, क्या कर रखी है, लिमिटेड कर रखी है, है ना, उसके ऊपर लिमिटेशन लगा रखी है। देखो आपकी इंटरनल लिमिटेशंस के बारे में I really don't think so कि किसी को भी पता लगने वाला है जब तक आप खुद ना बताएँ। जब तक आप खुद नहीं बताएँगे कैसे पता लगेगा, है ना। तो इसीलिए हाँ, लेकिन अगर थर्ड पार्टी ये बात जानती थी कि जो पार्टनर है वो सेल परचेज नहीं कर सकता, फिर भी इसने कॉन्ट्रैक्ट बनाया, गुड्स सप्लाई कर दिए, ठीक है, तो अब ये एलएलपी के अगेंस्ट केस फाइल नहीं कर पाएगी। या फिर मानो थर्ड पार्टी जब कॉन्ट्रैक्ट बना रही थी इस पार्टनर के साथ, तब ये जानती ही नहीं थी कि ये जो पार्टनर है ना, ये इंसान जो है मान लो मिस्टर पी, ये किसी एलएलपी के पार्टनर है, ये जानती ही नहीं थी, इसने तो कॉन्ट्रैक्ट फॉर्म कर लिया मिस्टर पी के साथ। और जब मिस्टर पी ने डिफॉल्ट कर दिया, जब मिस्टर पी ने क्या कर दिया, डिफॉल्ट कर दिया, उसके बाद इसको पता लगा थर्ड पार्टी को कि मिस्टर पी ना किसी एलएलपी के अंदर पार्टनर है, तो इन्होंने केस फाइल कर दिया एलएलपी के अगेंस्ट। अरे बाबा, जब तुमने डील किया तब तो तुम ये वैसे भी यही मानकर चल रहे थे कि तुम एलएलपी के साथ नहीं किसी इंडिविजुअल पर्सन के साथ डील कर रहे हो, तो क्या अब आप एलएलपी के अगेंस्ट केस फाइल कर पाओगे? बिल्कुल भी नहीं। ठीक है, आइए, हाँ, लेकिन अगर कोई रॉन्गफुल एक्ट होगा तब तो definitely you guys are responsible to each other. अब आपको याद है जैसे हम लोगों ने इंडियन पार्टनरशिप एक्ट में पढ़ा था सेक्शन नंबर 28, इंडियन पार्टनरशिप एक्ट में हमने पढ़ा था सेक्शन नंबर 28, वो है यहाँ पर सेक्शन नंबर 29, एलएलपी का वो है section number 29, doctrine of holding out, doctrine of partnership by estoppel, ये भी एलएलपी के अंदर भी है आप लोगों का, जिसमें अगर कोई भी इंसान जो मानो पार्टनर नहीं है, जैसे मानो मेरे पास एलएलपी के अंदर ये तीन पार्टनर्स है एक्स वाई जेड, और मुझे जो है एज अ पार्टनर प्रेजेंट किया गया थर्ड पार्टीज के पास, otherwise I am not a partner, मैं पार्टनर नहीं हूं, बस मुझे प्रेजेंट किया जा रहा है, बिल्कुल उसी तरीके से जैसे मैंने पार्टनरशिप में पढ़ाया था। I hope आप सब बच्चों को याद आ गया होगा, है ना। तो अब ऐसे केस में या तो मैं खुद ही को ही पार्टनर की तरह दिखा रही हूँ, या फिर मैं एक्स वाई या जेड में से किसी को परमिशन दे रही हूँ कि तुम मुझे इंट्रोड्यूस करवाओ एज अ पार्टनर। अब क्या हुआ, थर्ड पार्टी ने तो ये मान लिया ना कि हम चार पार्टनर्स हैं और इसने कॉन्ट्रैक्ट फॉर्म कर दिया। अब थर्ड पार्टी ने इस एलएलपी को क्या दे दिए हैं, बताओ जरा, क्रेडिट पर गुड्स दे दिए हैं। इस एलएलपी को क्या कर दिए हैं, क्रेडिट पर गुड्स दे दिए हैं, सिंपल। तो ये हो जाएगा होल्डिंग आउट सेक्शन नंबर 29।
Any person who, bird, who by words spoken or written or by conduct represent himself or knowingly permits himself to be represented to be a partner in a LLP is liable to any person who has on the faith of such representation given credit to the LLP, whether the person representing himself or represented to be a partner does or does not know that representation has reached the person so given, giving the credit. That's it. अब देखो, जब मैं बात करती हूँ इनकी लाइबिलिटीज के रिगार्डिंग, तो हम लोगों ने ऑलमोस्ट पढ़ लिया कि each and every partner, each and every partner is liable to the LLP but not towards the other firm, but not towards the other partner. लेकिन अगर आप फ्रॉड कर रहे हो तब ना ऐसे केसेस में क्या होगा, एलएलपी क्या, पार्टनर क्या, सबकी लाइबिलिटी बच्चे क्या हो जाएगी, अनलिमिटेड। सबकी लाइबिलिटी क्या हो जाएगी, याद रखिएगा यहाँ पर सभी पार्टनर जो हैं उनकी लाइबिलिटी हो जाएगी हमारी क्या, अनलिमिटेड। मगर अगर आप लोगों ने फ्रॉड नहीं किया तो लॉ मेकर्स कहते हैं सेक्शन नंबर 28 के तहत किसी भी पार्टनर की लाइबिलिटी जो है वो अनलिमिटेड नहीं होगी। सभी पार्टनर्स की लाइबिलिटी जो होने वाली है वो क्या होने वाली है, it is limited, they are not personally liable, that's it. मगर अगर कोई रॉन्गफुल एक्ट किया तब वो पर्सनली लायबल भी हो जाएँगे। आइए, unlimited liability in case of fraud already मैं करवा चुकी हूं कि अगर आप लोगों ने कभी भी फ्रॉड किया तो भी ऐसे केसेस में आप लोगों की लाइबिलिटी जो है वो अनलिमिटेड हो जाएगी। अब आती है नेक्स्ट कहानी। देखिए नेक्स्ट कहानी आती है कि मैम अगर मानो आपके ना कुछ पार्टनर्स हैं, मानो ये पार्टनर्स जो है ना फ्रॉड कर रहे हैं, पार्टनर्स है मेरे पास एक्स वाई जेड, इसमें से एक्स और वाई जो है वो क्या कर रहे हैं, फ्रॉड कर रहे हैं। जेड जो है ना इसने क्या किया, इस फ्रॉड के बारे में विसल ब्लोइंग कर दी। विसल ब्लोइंग करने का मतलब क्या होता है, इंटरनल इंफॉर्मेशन जो है ना वो मार्केट में लीक कर दी कि इस तरीके से ये दोनों पार्टनर्स मिलकर क्या कर रहे हैं, फ्रॉड कर रहे हैं और एलएलपी के नाम से कर रहे हैं। ठीक है, कल को अगर कुछ भी हुआ तो मैं उसके लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं रहूँगा क्योंकि ये दोनों पार्टनर्स मिलकर क्या कर रहे हैं, fraud with the public at large या फिर किसी भी के भी साथ they are doing fraud. तो लॉ कहता है वो इंसान जो गुनाह के बारे में बताएगा, सीटी बजाएगा, लिटरली विसल ब्लोइंग करेगा, ऐसे इंसान को हम लोग बख्श देंगे, ऐसे इंसान की सजा हम लोग चाहेंगे, हम क्या करेंगे, कम से कम करेंगे। क्योंकि कहते हैं ना, आप जब अपना गुनाह कबूल कर लो या फिर आप किसी और के गुनाह के बारे में आकर बताते हो तो आपको जो है रिलैक्सेशन मिलती है।
अब यहाँ पे लिख दिया गया the court और the tribunal may reduce और waive any penalty leviable against any partner and employee of LLP अगर वो सेटिस्फाइड है कि उस पार्टनर ने या एम्प्लॉय ने बिल्कुल यूजफुल इंफॉर्मेशन दी है इन्वेस्टिगेशन करते समय, और उस इन्वेस्टिगेशन से ये पता लग रहा है कि एलएलपी एक्ट जो है उसको प्रॉपर तरीके से फॉलो नहीं किया गया। अगर ये सारी बातें समझ में आ जाती हैं तो बस फिर समझ लो। आपको देखो, ये तो वही बात होगी ना, मानो मेरे पास दो पार्टनर्स हैं, वो दोनों पार्टनर्स मेरे सामने के सामने फ्रॉड कर रहे हैं। अब अगर मैं चुप रह गई तो एलएलपी फ्रॉड कर रही है और उसके लिए फिर कहीं ना कहीं मैं भी पर्सनली लाइबल हो जाऊंगी। तो मैंने क्या किया, मैंने कोर्ट को अप्रोच किया और बोला कि कोर्ट, ये मेरे बाकी के पार्टनर्स जो है फ्रॉड कर रहे हैं, प्लीज आप उनके ऊपर नजर रखें। अब ऐसे केस में ये भी हो सकता है कि मैं भी पहले फ्रॉड कर रही थी मगर अब मैंने सरेंडर कर दिया। तो ऐसे केसेस में लॉ कहता है कि मैम अगर आपने अपना गुनाह कबूल कर लिया है ना, या फिर आपने दूसरों के गुनाह के बारे में आकर बता दिया, विसल ब्लोइंग कर दी ना, तो हम आपसे पेनल्टी चार्ज नहीं करेंगे, या आपने पहले फ्रॉड किया था तो कम चार्ज करेंगे क्योंकि आपने फाइनली अपने गुनाह को कबूल कर लिया है। अब देखिए नेक्स्ट आता है टॉपिक मेरे पास फाइनेंशियल डिस्क्लोजर्स। आपको याद है मैंने प्रीवियस लेक्चर में जब आप लोगों को डिफरेंसेस कराए थे तो वो डिफरेंसेस में मैंने आप लोगों को एक बात बताई थी कि जो एलएलपी होती है, इस एलएलपी को ना तीन तरीके के डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि फाइल करने होते हैं। एक होते हैं हम लोगों के क्या, बुक्स ऑफ अकाउंट्स, जो कि एक्यूरल बेसिस पर होते हैं, डबल एंट्री सिस्टम से बनते हैं, यानी कि books of accounts, financial statements जैसे बनती है हमारी। एक बनता है आप लोगों का अ, से statement of solvency, statement of accounts and solvency, जिसमें लिखा होता है, आपकी डिक्लेरेशन दी जाती है बकायदा डेजिग्नेटेड पार्टनर्स के द्वारा कि मेरी जो ये एलएलपी है ये पूरी तरीके से आपकी सॉल्वेंट है, इसकी लाइबिलिटीज इसके एसेट्स को एक्सीड नहीं कर रही हैं। और तीसरा एक डॉक्यूमेंट आता है आपका एनुअल रिटर्न। एनुअल रिटर्न के अंदर आपका पूरा सेल्स टर्नओवर होता है। तो ये तीनों के तीनों मिलाकर मेरे क्या बन जाते हैं, फाइनेंशियल डिस्क्लोजर्स। ये फाइनेंशियल डिस्क्लोजर्स जो हैं आपको मेंटेन करने पड़ते हैं, बनाने पड़ते हैं, हर साल फाइल भी करने पड़ते हैं। किसके पास, रजिस्ट्रार के पास। ठीक है, तो सबसे पहला डॉक्यूमेंट क्या है, प्रॉपर बुक्स ऑफ अकाउंट्स आप लोगों का बनेगा regarding relating to the affairs for each year of its existence. Double entry system पर होगा, कैश या एक्यूरल बेसिस आप डिसाइड कर लेना कैसे भी बनाना है, और बन जाने के बाद इसको संभाल कर रखिएगा अपने एलएलपी के रजिस्टर्ड ऑफिस के अंदर।
ठीक है, अब ये 9 महीने के लिए अकाउंट्स बनेंगे, 12 मंथ्स के लिए बनेंगे, 6 मंथ्स के लिए बनेंगे, वो आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट टाइम टाइम पर आपको बताती रहेगी, इसीलिए यहाँ पर लिखा है as may be prescribed. Next second document आता है statement of account and solvency. Statement of account and solvency जो आपके फाइनेंशियल ईयर खत्म होने के 6 महीने के अंदर अंदर ना रजिस्ट्रार को फाइल हो जानी चाहिए, यानी कि every LLP shall within a period of 6 months from the end of the each financial year prepare a statement of accounts and solvency. इस statement of accounts and solvency जो होती है ना, इसके थ्रू आप बस ये बताना चाह रहे हो कि, अ, हमारी जो एलएलपी है वो सही तरीके से बिजनेस कर रही है, उसके लाइबिलिटीज जो है उसके एसेट्स को एक्सीड नहीं कर रहे हैं, और वो स्टेटमेंट आपके साइन कौन करता है, डेजिग्नेटेड पार्टनर्स। समझ रहे हैं? अब ये स्टेटमेंट ऑफ इंसॉल्वेंसी आपको रजिस्ट्रार के पास फाइल करनी पड़ेगी एवरी ईयर। मैं वैसे अभी आपको दिखाऊँगी ये स्टेटमेंट ऑफ इंसॉल्वेंसी, मैं दिखाई देती हूँ, इनफैक्ट मैंने ओपन करी हुई थी। ये देखिए statement of accounts and insolvency LLP का फॉर्म नंबर 8 है ये। ये एग्जाम में नहीं आने वाला है आप लोगों का कि फॉर्म नंबर 8 और इसका पूरा ये, ये डिटेल वगैरह ये सब नहीं आने वाला है। मैंने आपको दिखा दिया ताकि आपको एक आइडिया हो जाए कि स्टेटमेंट कुछ इस तरीके से बनेगी। We being the designated partners और ऑथराइज्ड रिप्रेजेंटेटिव, है ना, क्या कर रहे हैं, do solemnly affirms and sincerely declare that we have made a full inquiry into the affairs of the limited liability partnership. That's it. अब देखो इसके अलावा आप लोगों को एनुअल रिटर्न भी फाइल करनी पड़ेगी। एनुअल रिटर्न का फॉर्मेट कुछ इस तरीके से होगा जिसके अंदर आपकी फर्म का बिजनेस की डिटेल्स आएँगी। इसके अलावा इसके अंदर क्या होगा बोलो तो, आपके बच्चे वो टर्नओवर आएगा, आपका पूरा रिटर्न बताया जाएगा कि इतना पैसा हमने लगाया और इतना हमको रिटर्न मिला है। एनुअल रिटर्न जो है वो भी आप लोगों को फाइल करनी पड़ेगी, मगर स्टेटमेंट ऑफ इंसॉल्वेंसी तो विद इन 6 मंथ और annual return within 60 days of the closure of its first financial year. Within 60 days of closure of its, its financial year in such form and manner and accompanied by such fees as may be prescribed. ये पेनल्टीज आप लोग पढ़ सकते हैं, इसमें ऐसा कुछ खास है नहीं पेनल्टीज के अंदर, ठीक है।
अब देखिए एनुअल रिटर्न के रिगार्डिंग मैंने आपको बता दिया, ये एनुअल रिटर्न भी आप लोगों को ड्यूली ऑथेंटिकेट वर्ड जो है ना, इसका मतलब क्या होता है कि वही मतलब है कि आपके डेजिग्नेटेड पार्टनर्स इसको साइन करेंगे, ठीक है। और साइन करने का मतलब है कि ये ऑथेंटिकेट हो गई है कि भाई जो कुछ भी इस एनुअल रिटर्न में लिखा हुआ है वो बिल्कुल सत्य है और सत्य के अलावा कुछ भी नहीं है। और फिर आप इसे फाइल कर देंगे किसके पास, with the registrar within 60 days of the closure of its financial year. That's it. अब आता है देखो छोटा सा एक कंसेप्ट और बचा है मेरे पास जिसका नाम है कन्वर्जन इनटू एलएलपी। कन्वर्जन कर लें, कन्वर्जन किया जाए या फिर नहीं। अब देखो बता दूँ मैं आप लोगों को दोबारा से, आप लोगों की एलएलपी, आपकी कोई भी जो फर्म है या फिर कोई भी प्राइवेट कंपनी है या फिर कोई भी आप लोगों की अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी है, ये तीनों ही अगर चाहे ना तो क्या कर सकती हैं, अपने आप को एलएलपी में कन्वर्ट कर सकती है। मगर इसके लिए एलएलपी एक्ट 2008 फॉलो करना पड़ेगा। और एलएलपी एक्ट 2008 जो है इसने कुछ शेड्यूल्स दे दिए हैं। ये शेड्यूल्स क्या है, आप लोगों के एनेक्शर्स हैं, ये आपके सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स हैं, ठीक है, जिसमें दिया गया है कि फर्म से एलएलपी में कैसे कन्वर्ट करते हैं। जैसे शेड्यूल सेकंड है, उसके अंदर दिया गया है कि एक पार्टनरशिप फर्म को एक एलएलपी में कैसे कन्वर्ट किया जा सकता है, या फिर एक प्राइवेट कंपनी को एक एलएलपी में कैसे आप कन्वर्ट कर सकते हो, या फिर या फिर या फिर आपकी अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी को आप कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं इनटू एन एलएलपी। तो जो भी आप लोगों का जो भी आपकी फर्म है, प्राइवेट है या अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी है, जो भी है आप लोगों की, ठीक है, इसको आप लोग अगर चाहें तो क्या कर सकते हैं, एलएलपी में कन्वर्ट कर सकते हैं। और उस प्रोसीजर क्या फॉलो करना पड़ेगा, LLP act 2008, LLP act 2008, उसके अंदर कुछ शेड्यूल्स दिए गए हैं। Schedule second for the firm, for the conversion of firm into LLP, schedule third private company से एलएलपी में कन्वर्ट होने के लिए, and schedule fourth unlisted public company से एलएलपी में कन्वर्ट होने के लिए, ठीक है।
आइए ये पॉइंट्स हम लोग अपना कवर कर लेते हैं। अच्छा, जब ये कन्वर्जन हो जाएगा ना तो फिर उसके बाद आप लोगों को अपने रिस्पेक्टिव जो भी आपके रजिस्ट्रार्स हैं, लाइक फर्म जो है उसकी सारी डिटेल्स आरओएफ के पास थी, कंपनीज जो है उनकी सारी डिटेल्स आरओसी के पास थी। एक बारी कन्वर्जन हो गया उसके 15 दिन के अंदर अंदर ना आरओएफ को या आरओसी को, जो भी आपका, जो जिसको भी इन्फॉर्म आपको करना है उसको इन्फॉर्म करिए और बस कन्वर्जन हो गया। फर्म के जितने भी पार्टनर्स थे, फर्म के जितने भी आप लोगों के पार्टनर्स थे, अब वो ही पार्टनर्स आप लोगों के क्या बन जाएँगे, now they will become partners of LLP. Company की जो भी मेंबर्स थे वो अब क्या बन जाएँगे, एलएलपी के पार्टनर्स कहलाएँगे। समझ रहे हैं? अब ये मान के चलेंगे कि एक एलएलपी जो है ना उसका इनकॉर्पोरेशन हो गया। आइए, registration and effect of conversion, section 58, ठीक है, registration and effect of conversion section 58। पहले भी बता चुकी हूँ कि जब भी आप लोगों का, देखो यहाँ पर, अ, वही आपके शेड्यूल्स की बातें दी गई हैं, आप लोग इसको रीड कर लेना, ठीक है। एक बारी अगर आप लोगों का कन्वर्जन हो जाता है तो आपको आरओएफ को, आरओसी को इन्फॉर्म करना पड़ेगा, that's it. अच्छा, अब कन्वर्जन हो जाने के बाद फर्म के पार्टनर्स, कंपनीज के शेयर होल्डर्स जो हैं वो आपके एलएलपी के अब क्या बन जाएँगे, पार्टनर्स बन जाएँगे और उन शेड्यूल्स को फॉलो करेंगे। अच्छा, सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन मिल जाएगा एलएलपी का, और तो जी एलएलपी का जन्म हो गया फाइनली। और जैसे वो सारे फीचर्स जो हम लोगों ने अपने एलएलपी के करे थे वो सारे फीचर्स यहाँ पर भी आप लोगों के एप्लीकेबल हो जाएँगे। That's it. मतलब एलएलपी अब अपने नाम से प्रॉपर्टीज खरीद सकती है, बेच सकती है, डिस्पोज ऑफ कर सकती है, चाहे से वो प्रॉपर्टी मेरी टैंजिबल हो, चाहे इनटैंजिबल हो, मूवेबल हो या इमूवेबल हो, जैसे भी हो, ठीक है। आप अपना, अपना एलएलपी अग्रीमेंट बना सकते हैं, नहीं बनाया है तो एलएलपी के रिगार्डिंग जो शेड्यूल 1 है उसको आप लोग फॉलो कर सकते हैं। That's it, बस। फॉरेन एलएलपी के बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं अपना पहले ही कि मैम फॉरेन एलएलपी वो होती है जिसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ है abroad but it has got a place of business in India, it has got a place of business in India. So because of it आपकी ये इसके ऊपर भी समटाइम्स आपके कुछ रूल्स जो है ना वो एप्लीकेबल हो जाते हैं। वाइंडिंग अप एंड डिसोल्यूशन के बारे में हमने प्रीवियस क्लास में पढ़ा था, एक क्विक रिविजन दे देते हैं कि एलएलपी जो है वो आपकी वॉलंटरी भी वाइंड अप हो सकती है और आप लोगों की कंपलसरी भी उसमें वाइंडिंग अप हो सकता है। If LLP decides that LLP be wound up by the tribunal, if for a period of more than 6 months the number of partners of LLP is reduced below 2, if LLP is unable to pay its debt, ऐसे केसेस में आपके ट्रिब्यूनल इंटरफेयर करेगा और क्या कर देगा, आपकी एलएलपी को वाइंडिंग अप में डाल देगा।
क्लियर है? या फिर देखिए मैंने यहाँ पर भी पढ़ाया था, जब आपने अपने रिस्पेक्टिव डॉक्यूमेंट्स जो है वो कॉन्सिक्यूटिवली, कॉन्सिक्यूटिवली का मतलब क्या होता है, लगातार पाँच साल तक आपने फाइल नहीं किए हैं। अगर आपने ये नहीं किया तो बस फिर तैयार रहिए, अब आपकी एलएलपी जो है वो एंड होगी। नेक्स्ट, ये प्रोविजंस मैंने मना कर दिया था, no need to do them, ठीक है। डिफरेंसेस हम अपना कर चुके हैं। So guys we are done with our LLP chapter now, we are done with your our LLP chapter now. So अब इसके जो रिगार्डिंग आरटीपी के क्वेश्चंस हैं, एलएलपी के जो आरटीपी के क्वेश्चंस हैं, what I am thinking is कि उसके लिए हम क्यों ना एक सेपरेट वीडियो बना देते हैं, ठीक है, आप लोगों के लिए, एंड then उसके अंदर हम डिस्कस कर लेंगे that will, या फिर वो वीडियो हम आरटीपी के जो डिस्कशंस है ना वो हमारी जो कंपनीज एक्ट की आरटीपी की डिस्कशन होगी, राइट, जो मेरे यूट्यूब चैनल के थ्रू होगी, हम उसी में अपने एलएलपी के आरटीपी के क्वेश्चंस को भी डिस्कस कर लेंगे। I hope आप सबको ये वीडियो समझ में आया होगा। वैसे तो आज की वीडियो में हम, अ, अगर मैं कहूँ ज़्यादा टॉपिक्स हमारे कवर नहीं हो रहे हैं, ठीक है, बहुत ही लिमिटेड से, इसलिए तो छोटी सी वीडियो है हम लोगों की, ये ज़्यादा टॉपिक्स कवर नहीं हो रहा है, but still do share your feedbacks guys, and LLP पढ़ लीजिएगा, रीडिंग कर लीजिएगा, बहुत सिंपल है, बहुत ईजी है। जल्द ही मैं अपने यूट्यूब चैनल के थ्रू इसके सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो भी, वैसे तो मैंने आपको साइड बाय साइड लिखवाए भी हैं कई, है ना, लेकिन जो भी इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं लाइक मॉक टेस्ट पेपर्स में या फिर रिविजन टेस्ट पेपर्स में, that is something I am gonna discuss with all of you. Have a nice day everyone.